नमस्कार। आज देश एक बहुत ही विचित्र दौर से गुजर रहा है और पत्रकारिता के लिए एक निहायत ही मुश्किल दौर। आज जब पत्रकार सरकार से सवाल करता है, जब सामाजिक सरोकार के मुद्दे उठाता है, जब आपके यानी कि युवाओं, बेरोजगार, किसान, वंचितों और अल्पसंख्यकों के मुद्दे उठाता है तो उसे डराया जाता है, उसे नौकरी से निकाल दिया जाता है, उसके दफ्तर पर छापे मारे जाते हैं और कुछ मामलों में तो उसे अपनी जान से हाथ गंवाना पड़ता है, उस पर एफआईआर तक दर्ज कर दी जाती है। हम में से कई पत्रकारों और संस्थाओं ने इसे महसूस किया है, यानी कि पत्रकारिता के जगत में भी एक डर के माहौल को बनाया जा रहा है। पत्रकारिता पहले से कहीं ज्यादा मुश्किल हो गई है। सरकार से सवाल करना, सवाल करना देशद्रोह माने जाने लगा है। ये तमाम बातें आप समझते हैं और इन तमाम बातों को न्यूज़ क्लिक अपने मंच से लगातार लाता रहा है। आपके मुद्दे उठाना पहले से कहीं ज्यादा मुश्किल हो गया है, इसलिए आज मैं आपसे एक अपील करने आया हूं। सामाजिक सरोकार की ऐसी पत्रकारिता को करना आसान नहीं है दोस्तों, इसलिए आप में से कई लोगों को हमारा साथ देना होगा दोस्तों। बहुत आसान है, क्लिक कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल पर और ये जो आप ज्वाइन का बटन देख रहे हैं ना, इसको दबाइए। जैसे ही आप ज्वाइन का बटन दबाते हैं तो आपको हमारी सदस्यता के तीन स्टेजेस मिलेंगे या तीन मेंबरशिप के मॉडल्स मिलेंगे। हमारा कंटेंट जैसे आपको पहले मिल रहा था अब भी मिलते रहेगा, मगर अगर आप हमारा साथ दें इस मेंबरशिप को ग्रहण करके तो हमारे हाथ और मजबूत होंगे। और हमारा वादा आपसे कि जिस तरह से हम अपनी पत्रकारिता करते रहे हैं, पहले करते रहे हैं, वो आगे भी करते रहेंगे, बगैर डरे बगैर झुके। वो तो कभी नहीं बदलने वाला है और वो आपने समझ भी लिया होगा। बावजूद इसके कि इस न्यू इंडिया में जो सरकार से सवाल करता है उसके पैर में बेड़ियां बांध दी जाती हैं, उस पर अंकुश लगाया जाता है, उसके लिए मुश्किल हालात पैदा किए जाते हैं। बावजूद इसके न्यूज़ क्लिक अपने फर्ज से पीछे नहीं हटेगा। इसलिए आपसे मेरी एक अपील कि हमारे हाथ मजबूत कीजिए और हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए।